Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं हूं विशाल और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे general exception के बारे में। General exceptions under IPC. General exception का मतलब है कि जब हम कोई क्राइम करते हैं तो अगर कोई छोटे बच्चे ने, सात साल से छोटे बच्चे ने क्राइम किया तो वो इस एक्सेप्शन के अंडर डिफेंस ले सकता है कि उसने क्राइम किया है तो वो उसको सज़ा नहीं होगी। और अगर कोई पर्सन किसी पर्सन का मर्डर कर देता है सेल्फ डिफेंस में, तो वो general Exceptions के अंडर डिफेंस ले सकता है कि वो उसने कोई क्राइम नहीं किया है। सो पहले डिस्कस करते हैं section 76 ऑफ आईपीसी, जो कि बताता है कि फर्स्ट एक्सेप्शन, तो general Exceptions तो है 76 से लेके 106 तक। सो आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं पूरा आईपीसी पढ़ाने वाला हूँ अभी इस बार इस बार। सो बात करते हैं 76 सेक्शन के बारे में। 76 सेक्शन बोलती है कि अगर कोई पर्सन गुड फेथ में mistake of fact mistake of fact में आके उसको पता नहीं चलता, गलती से किसी पर्सन को लॉ के कहने पे, ऑफिसर के कहने पे गोली से मार देता है या कोई भी गलती कर देता है, बाउंड बाय लॉ होता है, मतलब कि उसका कोई गलत इंटेंशन नहीं होता और mistake of fact से करता है, तो उसको कोई सज़ा नहीं मिल सकती। इसकी हम लैंग्वेज समझते हैं। इसमें लगता है लिखा है कि nothing is an offence which is done by person who is by reason of mistake of fact and not by reason of mistake of law in good faith, believing himself to be bound by law. अगर उसको लगता है कि लॉ ने मुझे ऐसा बोला है, अगर जैसे एग्जांपल समझेंगे तो समझ आएगा आपको। एक सोल्जर फायर करता है मॉब पे, उसके सुपीरियर के कहने पे, फॉर मॉब फायर करता है तो किसी पर्सन को इंजरी हो जाती है और मर जाता है, तो उसने कोई ऑफेंस क्रिएट नहीं किया क्योंकि उसकी कोई गलत इंटेंशन नहीं थी, उसने सिर्फ ऑफिसर की बात मानी है। जैसे कि सेकंड बी बोलता है कि ऑफिसर था कोर्ट ऑफ जस्टिस का, ऑर्डर करता है कोर्ट की कोई पर्सन को कि बाइक को अरेस्ट करो, बट उसको बाइक का पता नहीं होता तो वो बाइक की जगह जेड को अरेस्ट कर लेता है। सो इसमें कोई ऑफेंस क्रिएट नहीं, उसने क्राइम नहीं किया है, तो इसलिए इसको कोई ऑफेंस नहीं मिलेगा और उसको एक इसके section 76 के अंडर डिफेंस मिल जाएगा। अब बात करते हैं section 76 की। section 76 में वही सेम, अगर कोई जज है, अगर वो अपनी जुडिशियल पावर के अंदर पावर एक्सीड कर लेता है, समझो कि उसके पास कोई पावर नहीं है किसी एरिया की, पर उस पावर के फिर भी उस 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 पावर के अंडर किसी को समझो कोई सज़ा सुना देता है, कुछ भी कर देता है गुड फेथ में, तो वो कोई उसने ऑफेंस नहीं किया, उसने कोई क्राइम नहीं किया, तो section 76 77 के अंडर वो उसको डिफेंस मिल जाएगा, तो उसने इधर से वो बच सकता है। और 78 में भी सेम बात करता है कि act done to the pursuant of जज, मतलब कि जजमेंट ऑफ the court. जैसे कि कोई जिसने जजमेंट पास करी तो उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए ऑफिसर्स होते हैं, वो इम्प्लीमेंट करने के लिए ऑफिसर गया, उसकी जजमेंट का पालन करने के लिए गया, तो वो इस ऐसे एरिया में चल गया कि जो कि उसके यूरिस्डिक्शन में ही नहीं था। यूरिस्डिक्शन में नहीं था तो उसने कोई ऑफेंस नहीं क्रिएट किया क्योंकि उसने गुड बिलीफ में किया, वो उसको कोई पता नहीं था। अगर जुरिस्डिक्शन के बाहर है कि कोई उसने उस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट कर लिया तो वो भी ऑफेंस में नहीं आएगा और इस सेक्शन के अंडर उसको डिफेंस मिल जाएगा। अब बात करते हैं section 79 की। ये बिल्कुल 76 से रिलेटेड है। इसमें लिखा है act done by person justified or by mistake of fact believing himself justified by law. उसमें और इसमें सेक्शन सिक्सटी, section 76 और 79 में एक ही डिफरेंस है। उसमें था बाउंड बाय लॉ, इसमें है justified by law. Bound by law का मतलब होता है कि लॉ ने उसको बोला था ऐसा करना ही करना है। जस्टिफाइड बाय लॉ का होता है कि उसको लगा कि मुझे ऐसा करना चाहिए लॉ के लिए, लॉ ऑफ लैंड के लिए। तो बोलता है क्या है, बोलता है nothing is an offence which is done by person. उसने कहा, जैसे उसमें कहा था कि नथिंग इन ऑफेंस, वो ऑफेंस नहीं होगा जो उसने किया होगा mistake of fact में, कि उसको पता ही नहीं होगा उस चीज़ का, तो वो not a mistake of law, क्योंकि mistake of law is not an excuse at all, is not a defence at all. और गुड फेथ में किया होगा और उसको लगेगा कि ये ऐसा मेरे को करना चाहिए, तो वो ऑफेंस नहीं होगा। जैसे एग्जांपल के तरीके से बताता हूँ कि ए देखता है जेड किसी पर्सन को मार रहा है, ए देखता है कि जेड किसी पर्सन को मार रहा है, तो वो उसको जेड को, जेड को क्या बोलते हैं उसको, जेड को अरेस्ट करके पुलिस स्टेशन में ले जाता है। पर बाद में जाके पता चलता है कि जो जेड था वो अपने सेल्फ डिफेंस में काम कर रहा था, तो ए को लगा कि वो किसी पर्सन को मार रहा है। सो जहाँ से पता लगता है कि उसने कोई ऑफेंस क्रिएट नहीं किया, बस उससे mistake of fact हुआ था। ये था mistake of fact कि उसको गलती लगी कि शायद उसको लगा कि वो उस पर्सन को मार रहा है और उसने पुलिस वाले को उसको अरेस्ट करके दे दिया। सो ये थे section 76 से लेकर 79 तक। आई आपको वीडियो अच्छी लगी और समझ आ गया हो। अगर कोई क्वेरी होगी तो कमेंट करके बताना, और अगली वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। Your one comment makes me motivated and thank you for watching video. Take care, bye bye.